ओम सिरी गने साय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 अप्रेल सौंबार के रासी फलक के बारे में की हा दिन उम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिग्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला है दोस्तो आप लोग बहुत ही अधिक संतुलित प्रवर्ति के होते हैं आप अपने शामाजिक संबंदों को आज और अधिक मजबूत करेंगे धर्मिक कारों में आज आपका अधिक समय व्यातित होगा घर में किसी के विवास संबंदित कोई योजना बन सकती है आज कोई रुकी हुई बड़ी पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याएं काफी हद त तक हल हो जाएंगी तथा टैंसन भी दूर होगी घर के बुजुर्गों का आशिरवाद और सयोग आपकी परिस्तानियों में सायक सिद्ध होगा आपके व्यक्तित्व तथा आत्मविश्वास के समक्ष आपके विरोधी परस्त होंगे समाज में आपका मान सम्मान और इसकी बज़े से आप अपने कारों को भी बहतरिन तरीके से करने में समर्थ होंगे दोस्तों आज संतान को भी कोई महत्पपूर्ण और बड़ी उपलब्दी मिलने से घर में खुसी भरा माहूल रहेगा नजदी के रिष्तेदारों के साथ गैट टूगेदर का भी प्ल दुख नहीं होगा यदि कोई कोट केस चल रहा है तो उस पर भी आज विचार विमर्ष हो सकता है जिससे की फैंसला आपके पक्ष में आ सके साथ ही किसी महत्पपूर्ण व्यक्ति का भी सहोग आपके कारों को और अधिक सुगम बनाएगा पिछले कुस समय की ठकान भरी द रहतीत होगा बच्चे की किलकारी से संब्दित कोई सुब सूचना आज आपको मिल सकती है जिससे घर परिवार में काफी खुसी बरा माहौल रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज किसी भी प्रकार की यात्रा से नुक्सा समय वर्त ही व्यतीत ना करें क्योंकि इनकी वज़े से आपके महत्पपूर्ण कार रहें बीच में ही रह जाएंगे विध्यारती वर्ग को अपनी पढ़ाही के प्रती ज्यादा ध्यान देनी की आवशकता है आएके साधन भी आज आपके लिए सामाने ही रहेंगे इसलिए अपने खर्चों पर अंकुष लगाकर रखना आवशक है पैसे के मामलों में हात तंग रह सकता है परन्तु इस समय अपना दरश्टी कौन शकारात्मक बना कर रखना ही उचित है साथी साथ पडोसियों के साथ भी किसी बात को लेकर किसी भी प्रकार का कोई मतबेद आज हो सकता है पुलिस थाने जाने की भी नौबत आ सकती है इसलिए अपने आक्रोस पर कंटोर लखना जरूरी है कोई भी निर्णे दिल की अपेक्छा दिमाग से ले भावुकता में आकर आप अपना नुक्षान कर सकते हैं बच्चों की गती विदियों पर कड़ी नजर रखे उ जमीन जायदात से संबंदित काउजी कार्रवाहि को बहुती अधिक ध्यान से करें किसी भी प्रकार की दोका दड़ी आपके साथ हो सकती है थोड़ा सावधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों घर के किसी भी मामलों को हल करने के लिए जीवन साती का आज आपको पूर्ण शयोग प्राप्थ होगा प्रेम संबंदों में गलत फैमी की वज़े से कुछ दूरियां बढ़ सकती हैं किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति के प्रती आज आकरशन बढ़ने से परसनल लाइफ में कुछ दिक्कते उत्पन हो सकती हैं इसलिए अपनी भावनाओं को सैयमित रखें पती पतनी के मदूर संबंद रहेंगे किसी बच्चे की नकारात्मक बात को लेकर कुछ तनाव रह सकता है पती पतनी में भावनात्मक संबंद मदूर रहेंगे परंतु घर में जादा हस्त छेप करना ठीक नहीं दोस् आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आर्थिक गति वीदियो में अभी कोई सुदार होने की संभ भावना नहीं है परन्तु भविश्य संबंदित योजनाओं के लिए अभी से ही मेहनत करना आवश्यक है नोकरी पेशा व्यक्तियों के लिए आज प्रमोशन के योग बन रहे हैं साती सात कारे छेत्र में आज मन कुछ विचलित होने की वज़े से ध्यान नहीं लग तथा निर्ने लेने में भी कुछ ऐस हैज महसूस करेंगे इसलिए कोई भी काम करने से पहले घर के वरिष्ट जनों की सला आप अवश्य चलें वेवसाइक परिस्थितियां अभी पूर्ववत ही रहेंगी परन्तु मार्केटिंग संबंदित कारों से आज कुछ फायदेव में गतिविदियां बहतर रहेंगी आपकी अच्छी चवी की वज़े से मार्केट में आपको अच्छा ओर्डर मिलने की आज संभाव नहें इसलिए अपना पूरा ध्यान अपने कारे पर ही केंद्रित रखें नोकरी पेशा वेक्तियों के लिए भी आज का दिन बहुती महत पूर रहेगा दोस्तो साती सात कोई भी निलने दिल की अपेक्छा आप दिमाख से ले भावुकता में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं बच्चों की गतिविदियों पर कड़ी नजर रखें उनके द्वारा किसी प्रकार का आज नुक्सान हो सकता है दोस्तों अपने वेवसाय से संबंदित किसी भी प्रकार के प्लान को आप दूसरों से सेर ना करें नहीं तो आपको काम का ज़्यादा फायदा नहीं होगा और लोग उसका फायदा उठा लेंगे दोक्री पेसा वेक्टी भी अपनी फाइल और डोकुमेंट्स बहुती अधिक समाल कर रखें अन्यता आप परिसानी में बढ़ सकते हैं साफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो अपने आप में आत्मभल की कमी आज आप महसूस करेंगे इसकी वज़े से शाररिक कारे छमताओं में भी कमी आएगी इसलिए आज आप अप करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे शुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशिनान आदिशी निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव के मंतर ओम नमस्शिवाए मंतर का जाप करते हुए शिविलिंग पर कच्चा दूद अरपित करें औ दोस्तो ऐसा करने मातर से ही भगवान भूलेनाथ बहुत जल्द प्रशन होकर आपकी समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से सीगर ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी औ और आपकी समस्तमनों का आपने भगवान भूलेनात अवश्य ही पूंड करेंगे या दोस्तों आपकी सपाय को वश्य करें को वश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान भूलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्छे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बोले ना तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद